कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि एक टनल का खुदाई चल रहा होता है। अचानक से टनल के बीच में से पानी बहुत सारा गिरने लगता है, जिसके कारण टनल का काम रोक दिया जाता है। ये पानी कहाँ से आ रहा था किसी को समझ नहीं आ रहा था। अब हमें दिखाया जाता है कि बहुत सारे हिस्टोरियन लोग रिसर्च कर रहे होते हैं एक पुरानी जगह पे। अचानक से वहाँ गुफा के अंदर भूकंप आ जाता है। भूकंप के बाद दोस्तों वहाँ पे अजीब तरह का एक पत्थर मिलता है, जिसमें एक अजीब तरह के राक्षस के बारे में जिक्र किया गया था। अब हमें दिखाया जाता है दोस्तों एक हीरो हीरोइन। जो हीरो होता है दोस्तों अपनी हीरोइन को जंगल में घुमाने के लिए लाता है। हीरो बोलता है अपनी हीरोइन से कि मैं आता हूँ थोड़ी देर में। अचानक से दोस्तों हीरोइन वहाँ पे घबराने लगती है, क्योंकि उसे बीचों बीच जंगल के छोड़ दिया गया था। हीरोइन को अचानक से अपने कार के ऊपर खून का धब्बा मिलता है। अब यहाँ पे हीरोइन पूरी तरीका से डर चुकी थी। अब वह जंगल के अंदर थोड़ा आगे दूर तक भटकती है अपने हीरो के तलाश में। जब वो पानी के किनारे पे थी तो अचानक से वहाँ पे उसे डरा दिया जाता है। और असल में दोस्तों ये लोग यहाँ पे मूवी शूट कर रहे थे। इनके मूवी का दोस्तों एक सीन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका था। अब हमें दिखाया जाता है कॉलेज के बहुत सारे स्टूडेंट एक म्यूजियम में एक पुराने से रहस्यमय जगह पे गए होते हैं रिसर्च करने के लिए। जो हिस्टोरियन प्रोफेसर थे वो अभी भी बहुत परेशान थे, क्योंकि उस प्रोफेसर को दोस्तों अजीब से एक राक्षस का वहाँ पे चित्र बनाया हुआ मिला था पत्थर काट के। इसके कारण अभी भी प्रोफेसर एक डर में जी रहे थे। अब हमें दिखाया जाता है बहुत सारे स्टूडेंट जो गए होते हैं गुफा के अंदर। ये सभी हिस्ट्री के स्टूडेंट थे जो पता करने गए थे। इनका एक प्रोजेक्ट था उसके बारे में। इन सभी स्टूडेंट को दोस्तों गुफा के अंदर एक अंधा आदमी मिलता है, जो कि वहाँ पे उसे गुफा का सैर कराने वाला था। वह अंधा आदमी था, वो काफी बड़ा जीनियस प्रोफेसर था। भले ही वो देख नहीं पाता था लेकिन वो बहुत ही तेज था। सभी स्टूडेंट में दोस्तों एक कपल भी होते हैं जो अपना जगह ढूंढ रहे होते हैं हमेशा अपनी पर्सनल बातचीत करने के लिए। अब यहाँ पे दोस्तों अचानक से मौसम खराब होने लगता है बाहर में। जो गुफा के अंदर स्टूडेंट लोग गए हुए थे उसमें जो कपल थे वो प्यार मोहब्बत करना चालू कर देते हैं। अचानक से लड़की को एक चूहा दिखाई देता है, जिसके कारण वो काफी डर जाती है। फिर गुफा के अंदर अचानक से भूकंप आने लगता है। गुफा के अंदर जो अंधा प्रोफेसर थे वो लड़की की चीखने की आवाज सुन गए थे। अब दोस्तों यहाँ पे कपल अलग हो जाते हैं। अचानक से भयंकर भूकंप आने लगती है। लड़की को दिखाई देता है कि बहुत सारा चूहा उसके पीछे पड़ने वाला है। अब लड़की अचानक से जमीन पे गिर जाती है। उसे दिखाई देता है वहाँ पे इंसान का हड्डी। जो अंधा प्रोफेसर थे वो भी लड़की की चीख के आवाज़ के तरफ जा रहे थे ताकि उस लड़की को वो बचा पाए। लड़की वहाँ पे काफ़ी जोर जोर से चिल्ला रही थी फिर वहाँ पे जो उसका बॉयफ्रेंड होता है कपल, वो उसको वहाँ पे बचा लेता है। फिर यहाँ पे दोस्तों अचानक से चारों तरफ से मट्टी पहाड़ गिरने लगता है। बड़े ही मुश्किल से वहाँ पे जो अंधे प्रोफेसर थे वह इन दोनों को बचा पाते हैं। सभी लोग यहाँ पे काफ़ी घबरा जाते हैं और सभी बच्चे वहाँ से जाने लगते हैं अपने कॉलेज। अब हमें दिखाया जाता है जो हीरो हीरोइन होते हैं फिल्म बनाने वाले, जो हीरोइन थी दोस्तों वो नाराज हो गई थी क्योंकि उसने प्रैंक किया था उस पर। अब यहाँ पे हीरो अपनी हीरोइन को मना रहा होता है। हमें दिखाई देता है एक अजीब सा इंसान वहाँ पे बैठा होता है। ऐसा लग रहा था उस इंसान को पता है कि कुछ अजीब सा खतरा शहर पे आने वाला है। अब हमें दिखाया जाता है वहीं पे जो बार एक क्लब होता है उसमें एक वेटर जो काम कर रहा होता है वह अंडरग्राउंड टनल में जाता है। वेटर को दिखता है कि अचानक से शराब के बोतल में से खून निकल रहा है और उसके नीचे जो ज़मीन था उसमें से अजीब सी लाइट आने लग रही है। कुछ देर बाद दोस्तों वहाँ पे जो ज़मीन होता है वह जलने लग, वेटर वहाँ से जल्दी से भागता है, काफ़ी ज़्यादा डर जाता है वह। फिर हमें दिखाया जाता है जो हीरो हीरोइन होते हैं वो एक साथ डेटिंग कर रहे होते हैं। अचानक से दोस्तों हीरोइन को वहाँ पे फर्श पे खून मिलता है। फिर वहाँ पे अचानक से गेट खुल जाता है, हीरोइन वहाँ पे गेट लगा देती है। फिर हीरोइन का नज़र पड़ता है कि उसके टेबल पे एक अजीब सा पत्थर किसी ने रख दिया है जिसमें एक राक्षस के बारे में जिक्र किया गया है। उस राक्षस को लड़की बहुत ही पसंद होता है, ऐसा उस मूर्ति पे बनाया हुआ था चित्र। अब हमें दिखाया जाता है कि एक गेम डेवलपर होता है, वह उस गुफा पे गेम बना रहा होता है। उस गेम का मैप बनाने के लिए वहाँ पे वो एक आदमी को भेजता है टनल के अंदर, ताकि वह उस गेम का एकदम एक्यूरेट मैपिंग कर सके। टनल के अंदर दोस्तों काफी अंदर वो आदमी चला जाता है कैमरा लेकर, जिसके कारण उस टनल का मैप बनाने में आसानी हो रहा था। लगता है अचानक से वो आदमी टनल के अंदर गिर जाता है। फिर काफी देर बाद उस आदमी को जब होश आता है तो वो देख के हैरान हो जाता है कि इस टनल के अंदर भी एक अलग ही दुनिया है। अजीब अजीब से चित्र बनाए हुए हैं दीवार। वहाँ पे उस आदमी को दीवार में गड़ा हुआ एक अजीब सा खंजर भी मिलता है। जब वो आदमी उस खंजर को वहाँ से निकाल देता है तो उसके सामने एक अजीब सा डरावना सा राक्षस का चित्र बना दिखता है, जो राक्षस किसी लड़की के साथ प्यार मोहब्बत कर रहा था। अब वो आदमी खंजर को लेके ऊपर आ जाता है। उन लोगों ने कुछ अजीब सा ऐतिहासिक चीज को पा लिया था। वहाँ पे प्रोफेसर भी इस चीज से काफी खुश होते हैं। वह जो उन्होंने टनल के अंदर से पाया था एक छुरा, उसे एक अमीर रईस आदमी उससे मांगने की कोशिश करता है, लेकिन प्रोफेसर उसको वो छुरा नहीं देते हैं। वह जो अमीर आदमी था वो अपने घर के अंदर ही एक टनल बनाए हुए था, जिसमें वो महंगी महंगी चीजों को रखता था। आरोप पे उस अमीर आदमी ने एक काम दिया था अपने गुंडे को कि जाके वो छुरा का जुगाड़ करो कैसे भी, और टनल के अंदर कोई राक्षस है उसे जाके पकड़ के मार के लाओ। जो वो गुंडा था वो बोलता है कि हाँ वो राक्षस को मार के ले आएगा, बस पैसे उसे ज़्यादा चाहिए। अमीर आदमी इस चीज़ को मान जाता है।
यहाँ पे जो हीरोइन होती है वो हमें दिखाई जाती है। हीरोइन को यहाँ पे अजीब सा एक बड़ा सा परछाई दिखने को मिलता है जो उसे मारने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वहाँ पे वो हीरोइन सपना देख रही थी। टनल के अंदर गेम बनाने वाले टीम रिसर्च कर रहे होते हैं कि आखिर उस जगह का महत्व क्या है, वहाँ पे कौन रहता है। गेम बनाने वाले सभी टीम में एक लड़की होती है जो रात को वहीं पे होती है। लड़की को अचानक से डर का एहसास होने लगता है, जैसे कोई उसे घूर रहा हो। लड़की लाइट उट बंद करके वहाँ से जा रही होती है। फिर वहाँ पे लड़की को अचानक से आवाजें आने लगती है। लड़की को अजीब सा एक बड़ा सा बक्सा दिखाई देता है, इसमें से अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी। लड़की न चाहते हुए भी हिप्नोटाइज हो जाती है वहाँ पे और वहाँ पे वो बक्सा खोल देती है। फिर एक अजीब सा चीज उस लड़की को मार देता है। ये सब होते हुए वहाँ पे जो अमीर आदमी का भेजा हुआ गुंडा था वो देख रहा था। वह देख के काफी डर जाता है और वह भागने लगता है अपना जान बचाने के लिए, लेकिन उस अमीर आदमी ने वहाँ पे ताला लगा दिया था। वह जो गुंडा था वो वहाँ पे मारा जाता है। अब यहाँ पे बड़ा सा जो राक्षस था वो बाहर आ चुका था। अब गेम बनाने वाले टीम वहाँ पे आई होती है, उन्हें पता ही नहीं चल रहा होता है कि उनकी लड़की गई तो गई कहाँ। अब जो अमीर आदमी होता है वो फिर से अपने अंडरग्राउंड में आता है। वह अमीर आदमी देख के दंग रह जाता है कि जो उसने लोहे का दरवाजा लगा दिया था उसे किसी ने तोड़ दिया है, उसके भेजे हुए गुंडे को भी किसी ने मार दिया था। फिर उस अमीर आदमी को भी वहाँ पे वो बड़ा सा राक्षस मार देता है। अब हमें दिखाया जाता है हीरोइन को जो गाने का शूटिंग कर रही होती है, लेकिन जो हीरोइन होती है उसे अजीब अजीब से ख्याल आने लगते हैं, डरावने डरावने। इसके कारण वह कोई भी काम सही से नहीं कर पा रही थी। फिर हीरोइन अपने बॉयफ्रेंड के साथ वहां से चली जाती है। जो अमीर आदमी था उसके घर पे पुलिस आई होती है पता लगाने के लिए। फिर उस पुलिस वाले को अजीब अजीब से चीजें वहां पे मिलते हैं, बहुत ही महंगे महंगे चीजें। जो हीरोइन का बॉयफ्रेंड होता है वो भी पुलिस वाला ही होता है, साइड में वो एक्टिंग भी कर रहा होता है हीरो का रोल। अब हीरोइन के हीरो को दोस्तों वहाँ पे जल्दी से जाना था अमीर आदमी के घर पे। उसके ऑफिसर का वहाँ पे कॉल आ गया था, उस अजीब सा चीज है यहाँ पे। इतने में दोस्तों जो ऑफिसर था उसे भी किसी चीज ने मार दिया था। अब जब दोस्तों वहाँ पे हीरो पहुँच जाता है तो हीरो को वहाँ पे वो ऑफिसर मिलता ही नहीं है। हीरो समझ ही नहीं पाता है कि आखिर यहाँ पे फोन किया फिर वो गायब हो गया। फिर कुछ देर बाद दोस्तों उस ऑफिसर का बॉडी वहाँ पे मिलता है। उस ऑफिसर को किसने मारा था ये सब हैरान में पड़ जाते हैं। अब दोस्तों जो हीरोइन होती है वो अपने बेड पे सोई होती है। अचानक से हीरोइन को कुछ अजीब सा महसूस होता है और कोई इस हीरोइन को बेड के अंदर ही खींच लेता है। जो प्रोफेसर होते हैं उसे भी किसी ने वहां पे मार दिया था। अपनी हीरोइन को ढूंढते ढूंढते जो हीरो होता है वह भी उस गुफा में आ जाता है। उसकी हीरोइन को दोस्तों यहाँ पे गुफा में ले आया था वो अजीब सा राक्षस। हीरोइन अपने सामने बड़ा सा राक्षस को देख के काफी डर जाती है और वो वहाँ पे भागने का कोशिश करने लगती है। फिर वहाँ पे भागते समय वहाँ पे हीरो भी उसे मिल जाता है, लेकिन वो जो बड़ा सा राक्षस था वो भी वहाँ पे आ गया था। हीरो के पास दोस्तों वो पुराना छुरा होता है जो उसे पहले मिला था गुफा में। हीरो उस छुरे को वहाँ पे राक्षस के सर पे फेंक देता है और ये लोग वहाँ से भागने लगते हैं।
रास्ते में वहाँ पे अंधे प्रोफेसर भी थे। बड़ा सा राक्षस होता है, वो प्रोफेसर को वहाँ पे मार डालता है। ये सब होता देख हीरो हीरोइन जल्दी से वहाँ से भागते हैं। उन्होंने एक बम भी लगा दिया था, जो बम फट गया था, जिसके कारण दोस्तों गुफा के अंदर पूरा भयंकर भूकंप आ गया था। बहुत ही मुश्किल से वहाँ पे हीरो और हीरोइन गुफा के अंदर से भाग आते हैं बाहर। बम की फटने की वजह से वह जो गुफा था वह तहस नहस हो गया था। हीरो और हीरोइन को लगता है वहाँ पे कि वहाँ पे जो राक्षस था वो मारा गया। अब दोस्तों हीरो हीरोइन एक साथ होते हैं, फिर उनके बेड के नीचे से एक बड़ा सा हाथ निकलता है। तो ये पता चलता है कि वह राक्षस अभी भी मरा नहीं था। इसी तरह ये कहानी यहाँ पे खत्म होती है। इस वीडियो में गाइस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।